हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे कॉलम फॉर्मेटिंग के बारे में। कॉलम फॉर्मेटिंग क्या होती है? जब अगर आपने कभी न्यूज़पेपर देखा है तो आपने देखा होगा कि न्यूज़पेपर में हमेशा जो इंफॉर्मेशन होती है या फिर यानी कि आपकी जो न्यूज़ होती है वो कभी भी एक पैराग्राफ में नहीं होती है, जैसे आपकी बुक्स में होती है। उसमें हमेशा न्यूज़पेपर में हमेशा क्या बने होते हैं, हमारे कॉलम्स बने होते हैं। तो उन कॉलम्स को हम वर्ड में क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। वर्ड हमें एक फीचर प्रोवाइड करता है जो क्या है आपका कॉलम फॉर्मेटिंग। तो कॉलम फॉर्मेटिंग करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले एक पैराग्राफ टाइप करना है और उस पैराग्राफ को हमें लिखना है। ठीक है, जैसे मैंने ये पैराग्राफ लिखा और उसको मैंने क्या कर लिया, सिलेक्ट किया। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है आपका कि आपको एक paragraph type the paragraph and select that paragraph. Paragraph select करने के बाद में click on the page layout tab. ये आपकी क्या है, पेज लेआउट टैब है। इसके ऊपर हमें क्या करना है, क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं एक पेज सेटअप नाम से आपका एक ग्रुप है। इस ग्रुप में आपको कॉलम्स का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस ऑप्शन में आपको एक डाउन एरो है, इस एरो के ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने पैराग्राफ को सिलेक्ट करना है। After selecting the paragraph you have to click on the page layout tab. This is your second step. And third step is click on the columns option. ठीक है, एंड सिलेक्ट जितने भी आप यहाँ से कॉलम सिलेक्ट करेंगे तो देखिए जैसे ही मैं कॉलम सिलेक्ट करूँगी तो जो मेरा पैराग्राफ था वो टू कॉलम्स में क्या हो चुका है, डिवाइड हो चुका है। अगर मैंने यहाँ से क्या किया, थ्री कॉलम्स का यूज किया तो जो मेरा डाटा है वो क्या हो जाएगा, पैराग्राफ मेरा थ्री कॉलम्स में डिवाइड हो जाएगा। इसी तरह से जो आपके न्यूज़पेपर्स हैं वो क्या यूज़ करते हैं, कॉलम्स का यूज़ करते हैं ताकि वो इन्फॉर्मेशन को अच्छे से डिस्प्ले कर सकें। ठीक है, आप जितने भी नंबर्स चाहें उतने ही कॉलम्स का यूज़ कर सकते हैं। ये आपका क्या है, लेफ्ट, यानी कि लेफ्ट में थोड़ा सा कम आपका डाटा यूज़ होगा और राइट में आपका ज़्यादा डाटा यूज़ होगा। नेक्स्ट क्या है आपका, राइट। राइट में डाटा कम यूज़ होगा और लेफ्ट साइड में जो आपका डाटा है वो ज़्यादा यूज़ होगा। अगर आप खुद से और मोर कॉलम्स क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं कितने कॉलम्स आपको चाहिए। वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, number of columns two three four five six, जितने भी आप लेना चाहते हैं उतने ही कॉलम आप यहाँ से क्या कर सकते हैं मेंशन। जैसे मैंने यहाँ पे फाइव मेंशन किए हैं, ओके कर देंगे तो हमारे यहाँ से क्या बन जाएंगे, फाइव कॉलम्स क्रिएट हो जाएंगे। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, कॉलम की फॉर्मेटिंग कर सकते हो। ठीक है, I hope आपको अच्छे से समझ में आया है कि हम किस तरह से कॉलम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप अपने सिस्टम पे कॉलम फॉर्मेटिंग करके देखेंगे। अगर आप इसको कॉलम फॉर्मेटिंग को रिमूव करना चाहते हो तो आपको कुछ नहीं करना है, पेज लेआउट में आपको कॉलम्स में ही जाना है, वन पर आपको क्लिक करना है तो आपकी जो कॉलम फॉर्मेटिंग है वो यहाँ से रिमूव हो जाएगी।